जब जब जुल्म भई जनता पर योधन के अवतार भई, क्रांति के मैदान में हरदम जुल्मियन के हार भइल। साथी शहीदन के खून से रंगाले टोलिया, हम तब बोलबे करम कानूनी बोलिया।
ते भगाते अभी तक हम लोग ऐसे हैं, ज़मीन पर नहीं जा सकते हैं। कि हम लोग को जो पर्चा मिला, यह पर्चा का ज़मीन हम लोगों को कहाँ मिल रहा है?
मामला purnia अंतर्गत धमदाहा damgra के गरीब जनता का है। जमींदार अपने जीवित काल में ही तेईस एकड़ जमीन जोतने वाले बटेदार के नाम चढ़वा कर सर्वे sikmi कायम कराए और संत binoba Bhave जी को इकतालीस एकड़ जमीन भूदान में दिए। उनके मरने के बाद उनका इकलौता पुत्र विश्व मोहन शाह ने अपने लगैत रिश्तेदारों अटल पंजियार व प्रकाश पंजियार दोनों के ग्राम व थाना जिला मधुबनी Bihar के नाम पर फर्जी कागजात बनाकर अपने ही नौकर, खास मैनेजर, सिपाही व ड्राइवर सब के द्वारा गरीब मुखिया सब पर एक एकड़ सत्तर कित्ता मुकदमा करवाया। घुसखोर पुलिसों के हाथों पकड़वा कर उन्नीस दफे जेल कष्ट भोगाया। गरीब दुखियों का लगाया हुआ फसल लुटवाया और वो अपना लठैत बदमाशों द्वारा आक्रमण कर आक्रमण करा के थक गया और तीन दफा घर में आग भी लगवाया, जिसका क्लेम थाना में नहीं होने दिया। गरीब दुखियों का हक अधिकार की आवाज देने वाला अगवा वर्कर Suresh Gandhi को दुष्ट पुलिसों के हाथों दुर्गंजन करवाया। दोनों तलबा में मारते मारते सात बेट का झंडा झंडरी हो गया था। चौकीदार लाठी से गिरा गिरा तोड़वाया था। बैर का कांटा टेढ़ी पर खाली करके सजवाया था। चितांग करके सीना पे राइफल के कुंडा से धुनवाया था। हाथ के दोनों तड़त ईंटा पर रखकर हथेली से दस्तों उंगलियों को तोड़वाया था। गोली बंद हो गया था। झूठा आरोप लगाकर जेल भेजा था, जहां ईमानदार डॉक्टर मुनीर अहमद और कंपाउंडर लक्ष्मण मंडल के हाथ से इलाज हुआ था। जान बच गई, लेकिन पूरे बलहीन हो गया था। उक्त चौसठ एकड़ जमीन के भोटिया प्लाट खंड खंड कर जाली केवाला करा डाला। बाहुबली दबंग पूर्व मुखिया रविंद्र यादव के पुत्र मुरली यादव एवं भाई लल्लू यादव, वर्तमान मुखिया अशोक यादव, वर्तमान सरपंच पंकज यादव, मनोज यादव, धीरेन्द्र यादव, मास्टर हीरालाल यादव, श्याम भगत, देवेंद्र मेहता, वकील दास इत्यादि लोगों ने औने पौने दाम में कुल जमीन खरीद लिया है। अपनी अपनी दबंगई एवं बदमाशी शक्ति सभी गरीब दुखिया को उक्त चौसठ एकड़ जमीन से बेदखल कर दिया है। जब से नीतीश कुमार Bihar के गद्दी पे आए हैं, तब से ही जमींदार हुकूमत चालू कराते हुए सर्वे sikmi भूदान, लाल कार्ड, गैर मजरुआ वगैरह बेनामी जमीन सहित बिक्री कराए हैं। दखलकार गरीब दुखिया को बेदखल कराकर।
जमीन हुकूमती राजा बनाए हुए हैं। सच्ची सीबीआई द्वारा जांच करवाए मुख्यमंत्री का सभी करतूत दिख जाएगा। उक्त जमीन के अंतिम खेसरा 641 के आगे banmankhi धमदाहा जाने वाली चालू पक्की सड़क सटे पश्चिम में जयचंद्र पोद्दार, सत्येंद्र पोद्दार, विकास पोद्दार, नरेश पोद्दार, कैलाश पोद्दार, शंभू पोद्दार एवं नेहरू उरांव, रंजीत उरांव, गन्नू उरांव, ललन उरांव, टोटल 11 परिवारों का पारिवारिक वास, घर, आंगन, दरवाजा, बाड़ी, निकास सहित 15-15 डिसमिल जमीन में बसा हुआ खरीदारों द्वारा उजाड़ कर भगाने का षड्यंत्र रचा। किसी भी समय आतंक फैलाकर अनैतिक ढंग से आक्रमण करा सकता है। Suresh Gandhi के परिवारों के हाथों लगाया हुआ सात बिट्टा बांस लगभग सात हजार एवं बड़ा बड़ा वृक्ष का अशोक यादव एवं मनोज यादव ने कटवा कर ले गया। घुसखोर अक्सर लोग रुपया के लालच में गिरकर मनमौजी शासन जमाया, कहीं कोई क्लेम नहीं हुआ। चौंसठ एकड़ जमीन के विषय में लंबा चौड़ा इतिहास झलक रहा है, जो बहुत बात नहीं बोल सका है। अंतिम सवाल यही है कि अपने भारत देश के स्वतंत्र संविधान एवं कानून के अंतर्गत जाली केवाला पकड़ा जाए। ये उक्त कथन Suresh Gandhi का है और वहाँ के जो विपदा भरे लोग हैं, जो विपत्ति में पड़े हुए हैं, समाज के गरीब जनता, उनका कथन है। आप देख रहे हैं आवाज़ आपका और आपके साथ है mspardesi. क्या नाम हुआ?
हमारा नाम हुआ सुरेश पोद्दार उर्फ Suresh Gandhi.
आप भाई इतना बड़ा बैनर लगा के, इतना बड़ा मजमा लगा के क्या कहना चाहते हैं?
कहना यही चाहते हैं, एक गरीबों का जो है सर्वे sikmi जो है, जमींदार लोग खुद अपने जमींदार मालिक जो है, जमीन मालिक खुद सर्वे sikmi बनाया।
अच्छा।
सर्वे में जो बटेदार जोत रहा था उनके नाम से sikmi बनाया।
जी।
उसके बाद जो है binoba जी का अभियान चला, binoba जी को इकतालीस एकड़ जो है रेशम लाल शाह दान में दिए।
जी।
उसके बाद उसके मरने के बाद उसका बेटा जो है रेशम लाल शाह, बिस्मोहन शाह, उन्हें अपने रिश्तेदारों के नाम से फर्जी कागज बना करके अपने पास रख लिया और अपने खवास, नौकर, ड्राइवर, सिपाही, मैनेजर के द्वारा सारे गरीबों पर तरह तरह का मुकदमा लगाकर, झूठा मुकदमा लगाकर सबको जेल में भेजवा कर तबाह तबाह करवा दिया। उसके बाद हम जो अगुवाई किए, हम जो सबका अन्याय अत्याचार को विरोध किए, हमने इस पर कूदे तो हमारे ऊपर बहुत बड़ा अत्याचार हुआ। हमें तरबा से लेकर यहाँ तक चूर दिया गया है, जिसका अभी साक्षात इतिहास झलक रहा है। अब हमारा कहना है, ये Bihar का जो मुख्यमंत्री है, जब से ये मुख्यमंत्री बना है, Bihar में आया है, तब से ये जमींदारी हुक्म चलाता है, गरीब के पक्ष में नहीं रहता है, गरीब को जमीन बेचवा बेचवा करके सबको बेदखल किया है। आज गरीब लोग तय गोविंद में है, जो मुकदमा हो गया, झूठा मुकदमा, न्यायालय में जाना पड़ता है, न्यायालय में जी हुजूरी बजाना पड़ता है, गरीब लोग तंग हवा हो गया है। अब हम लोग चाहते हैं जो हम लोगों का अधिकार कहाँ से मिलेगा, हम लोगों का दखल कैसे होगा, तो हम लोग जो है सब एकजुट हो रहे हैं। भारत सरकार के द्वारा जो हम लोगों को दखल होगा, भारत सरकार के पास हम लोग जा कर के नरेंद्र मोदी, अमित शाह वगैरह और न्याय मंत्री जो है उसके पास जाकर सो जाएंगे। हम लोगों को अधिकार दिया जाए, जमीन पर दखल कराया जाए या नहीं तो लिखित दिया जाए, हम लोगों को विदेश भेजा जाए। और हम लोगों के लिए कोई दस्तावेज नहीं बनाएंगे, उनका गलत के वाला को रद्द नहीं करेगा, उसका म्यूटेशन को तोड़ेगा नहीं, उसका रसीद को खारिज नहीं करेगा, तब तक हम दिल्ली से वापस आने वाले नहीं हैं। हम जनता हमारा साथ है, हम भूमिहीन गरीब हैं, हमको भूदान ने जमीन दिया है, रेशम लाल शाह ने भूदान को दिया और भूदान कमेटी ने हम लोग को दिया।
अच्छा, धन्यवाद आपका। आप जान रहे हैं कि जमींदार ने जमीन को किस तरीके से लोगों को बांट दिया, लेकिन कुछ वजह से या ऐसा कहिए हेरा फेरी से जमीन को दूसरे के हाथ फिर केवाला करवा दिया गया और सरकार भी सो रही है, यहाँ के प्रशासन भी सो रहे हैं और यहाँ का इंसाफ रो रही है कि इस गरीब और निसहाय को किस तरीके से उसका इंसाफ मिल सके। क्या नाम है आपका?
अशोक कुमार भगत।
क्या मामला है? आप एकदम थोड़ा सा कम शब्द में ज्यादा से ज्यादा बोलिए।
भूदान का ज़मीन उस टाइम में हम जंगटोली में रहते थे।
जी।
जब यह बंटवारा हुआ तो मेरा भी था किया जी।
जी। उसमें था।
इसके बाद उसमें सब आदमी मिल कर के जोत आबाद करता था।
जी।
कुछ दिन के बाद जब सुधा देवी मुखिया बना, उस टाइम से हम लोगों को मार पीट कर भगा दिया गया।
जी। जी। और भगाने के बाद आज तक आप लोग को फिर कब्जा नहीं हुई।
फिर मुखिया अशोक यादव बना, उसमें भी ज़मीन सब बिक गया, बिकते गया, भगाते गया, भगाते भगाते अभी तक हम लोग ऐसे हैं, ज़मीन पर नहीं जा सकते हैं।
जी।
तब सर इस सब आदमी को हम लोग गांधी जी को नेता बनाए। यह बेचारा दिल्ली भी गए हम लोग, पटना भी गए, दस बार purnia भी गए हैं, धरना लगाए, उसमें सीओ बीडीओ सब थे। कहा कि तुम लोग औता मत, हम जाएंगे वहाँ और तुम लोगों को ज़मीन दिलाएंगे, तुम लोग धीरे से बैठे रहो। हम लोग बैठते बैठते यह अभी तक बैठे हुए हैं, कोई आता नहीं है। और यदि प्लॉट पर कोई घास भूसा काटने के लिए जाता है तो उसको भी मारपीट करता है। और क्या बताएं हम।
सरकार से आखिर क्या कहना चाहते हैं?
सरकार को तो यही कहते हैं कि हम लोग को जो पर्चा मिला, यह पर्चा का ज़मीन हम लोगों को कहाँ मिल रहा है? कि जब भूदान का ज़मीन हम लोगों को मिला तो फिर मारपीट करके हम लोगों को भगा दिया गया। तो थाना थाना और कानून कहाँ?
और कानून कहाँ है?
का, थाना में जाते हैं तो कहता है तुम जाओ न मरो न वहाँ पर। अब मरने के लिए जाएंगे तो कौन चीज़ क्या मिलेगा? कितना को मार करके बर्बाद कर दिया है, बहुत आदमी मरा हुआ है।
जी धन्यवाद आपका।